तो हेगाइस, वल्कम टा अन्बोक्स ट्रों और बैक विद मैंने दर वीडियो तो राज के इस वीडियो में मैं आपको आतने वाले डिमी नोट 10 प्रो के बारे में जो कि बिसिकले होने वाले डिमी नोट 9 प्रो का सक्सेजर यह जो स्मार्फोन होने वाले बहुत ज़्यादे इंट्रेस्टिंग स्मार्फोन होने वाले है हाला कि इस स्मार्फोन के ओपर अभी तक कोई भी ऑफिसियल पेसिविक दो नहीं लिखवा है यह पर जो रिडमी नोट 10 प्रो होने वाले यह भी बहुत ज़्यादे इंट्रेस्टिंग होने वाला है और भैले फोर मानी स्मार्फोन होने वाले है क्योंकि इस स्मार्फोन आपको बहुत ज़्यादे इंट्रेस्टिंग फीचर देगने को मिलेगा उसके सथ budget category के अंदर इस smartphone आपको देंगने को मिलेगा In-Display Fingerpin Scanner जिसका मदला है इस smartphone आपको Super AMOLED पैनल भी देंगने को मिलेगा और इसके सथ आपको 5G connectivity भी देंगने को मिलेगा Redmi Note 10 Pro के उपर तो वीडियो को जो एक सुरू से लेके आं तक देखते रहो और एक लाइक भी कर डालो तो वीदर वेस्टिंग निमोड टाइम लेस्स के स्टारेट तो चले बात कर लेते डिमी Note 10 Pro के डिजाइन के बारे में तो यहां पर आपको एंटार डिस्प्ले देंगने को मिलेगा बैक साइन में अपको 6-C85 जो के आपको Voilà Glass Vive का पोटेक्शन के साथ अबलेबल देंगने को मिलेगा जिसके समित केसरह पको से छाव क्रेश्या का इंपली मेंने को मिलेगा सो को क्राइब को और की बात के आपको टो आपको तशे पोंब आं आपको दिखने को मिलेगा तो पेसिफिकाशन की बात करो तो डिस्प्ले आपको दिखने को मिलेगा 6.47 इंच के camo light display panel जिसका resolution होने वाले 10 18 23 40 पिक्सल तो प्रोसेसर की बात करो त्यों आपको 5G प्रोसेसर दिखने को मिलेगा जो कि आने वाले Qualcomm Snapdragon की तरफ से जो कि यह Qualcomm Snapdragon 765G जो कि 5G modem के साथ आपको देखने को मिलेगा यानि कि यह स्मार्टफोन होने वाल है बहुत जदा दमदार स्मार्टफोन होने वाल है जिसमें आपको maximum frequency देखने को मिलेगा 2.4 की गार्ट का जो कि वेस्ट on cryo 475 के उपर जो कि बहुत जदा इंटरेस्टिंग फीचर होने वाल है एन इस 7nm का प्रोसेसर है तो यहाँ पा जो हीटिंग होने वाल है बहुत जदा कम होने वाल है और किसी भी high graphics game को जो है बहुत स्मूदली आप रां कर पाओगे क्योंकि आपको GPU देंगने को मिलेगा Adenos 620 का तो अब high graphics game को बहुत स्मूदी ले रां कर अपाओगे कोई भी आपको heating आपको lag देंगने को नहीं मिलेगा उसके सार RAM की बात का हो तो है आपको baseband आपको देंगने को मिलेगा आपको 6GB RAM के साथ देंगने को मिलेगा जिसके सार आपको 64GB in-wheel storage देंगने को मिलेगा Camera department की बात का हो तो back side में आपको quad camera का implement देंगने को मिलेगा primary sensor की आपको 64MP देंगने को मिलेगा secondary sensor आपको 20 Megavixels का दिंगने को मिलेगा, third sensor आपको 12 Megavixels का दिंगने को मिलेगा, and last में आपको 5 Megavixels का डेप संसिंग कैमेरा दिंगने को मिलेगा, and front camera की बात कहोँ तो front में आपको दिंगने को मिल सकता है 32 Megavixels के front camera, जो के आपको प्रोबाइट करेगा बहुत ही बिटर से selfie को कैप्चर करने के लिए, operating system आपको दिंगने को मिलेगा Android 10 out of the box, जिसके सब के MIUI 11 दिंगने को मिलेगा, and MIUI 11 में इंटरफेस आपको दिंगने को मिलेगा बहुत दोदा तगड़ा होता है, तो बिटर आपको अच्छे लिए कि दिए बिडियो को लाइक करना माद भूला, कॉमेंट करना माद भूला, and आपनी इस्टेल में पहली बादा दोगा सब्सक्काइम आपने नोडबिकर से लोएल को दबाद हो, and उसलिए आपने में इस्टेगम या फेस्बूक वालो नहीं कर दोगो फॉलो कर दो लिंक अपने चे देखने को मिलेगा, so see you guys in my next studio.